सो गाइस जी तो आप जानते हैं कल मैंने वीक 12 की टीरपी रिपोर्ट अप्लोड की थी साथ ही आप यह भी जानते हैं कि डिजनी पक्माओं से सिचिंग की डबिंग काम इसलिए अराम से कर रहा था क्योंकि उस टाइम पर बच्चों के एक्जाम चल रहे थे लेकिन अभी के पक्माओं में मोस्टली बच्चे के एक्जाम एंड हो चुके हैं और अगर हम डिजनी की मार्केटिंग स्ट्राटेजी देखे तो डिजनी किसी न्यू शो की सीजन को जब ही स्टाट करता है जब उन्हें थोड़ इसी अच्छी टीरपी मिलने लगती है और पक्माओं के के बच्चों के एक्जाम खतम हो गए थे और पक्माओं की टीरव में बहुत अच्छी ग्रोथ आया क्योंकि इस विक पोक्माओं सिक्ट पोजिशन पर आया और इस विक की टीरपी पोक्माओं की टी 1.6 और डिजनी इसी चीज़ का वेट कर रहा था अब हमें पक्माओं से 16 करेख के बाद कभी परहें को मल सकता है अब उसका प्रोमो या थे बाद मांदर अपरेल के बाद आएगा या तीक इसकी नहीं है ettr गयुक्त जाने के बहुत कम चांड्स हैं जैसे फेले अने के बहुत कम चांसी हैं कि और इसकी वहzh Benton weer के बहुत ही जदा जदी देखने को मिल जा effets अब काओस में बसक्ता हो को मिल जाएगा मैं यह बता सकता हूं और गाश दूसरी बत यह कि इस साल डिजन प्लाइन के उन्हें चार सीजन दिखाना है पोकेमोन के मलब सीजन 17 16 18 19 17 पहले ही आच चुका है 16 अभी अपरिल के मन्त में आ जाएगा उसके बाद सिर्फ दो सीजन बचते हैं और अगर डिज चैनल पर आपको सारे अबलेज गुम्ल जाएगे तो जली सेनल को सब्सक्राइब पोड़ोग दो वीडेओ को लाइक करते हो तो मिलताप स्विदीव यह टकेली गूटपाई